Good morning dear students. Students, business studies में हम मार्केटिंग चैप्टर पर थे। हमने इसमें marketing concept, objectives and functions, ये स्टेप्स हमने कवर कर लिए थे। आज हम आपको Marketing Mix के बारे में बताएंगे कि मार्केटिंग में जो फंक्शंस हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं, उनका मिक्स किस तरीके से बनता है, ठीक है, यानी उनमें क्या-क्या चीजें आती हैं। सबसे पहले हम जानें कि एक वर्ड है Marketing Mix के साथ प्रोडक्ट मिक्स। एक है प्रोडक्ट मिक्स, दूसरा है Marketing Mix. स्टूडेंट्स, इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं कि एक फर्म कितने तरह के प्रोडक्ट मार्केट में लेके आ रही है, उसको हम Marketing Mix कहेंगे। ठीक है, ये ब्रॉड कॉन्सेप्ट है। और एक फर्म एक ही प्रोडक्ट में कितनी वैरायटीज लेकर के आ रही है, मिक्सचर लेकर के आ रही है, उसको हम प्रोडक्ट मिक्स कहेंगे। इसका एग्जांपल मैं इस तरह से दे सकता हूं कि जैसे मान लीजिए पतंजलि लिमिटेड डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट्स बनाती है, जिसमें च्यवनप्राश भी है, शैम्पू भी है, क्रीम भी है, हेयर ऑयल भी है, टूथपेस्ट भी है, सब तरह के प्रोडक्ट्स बनाती है, तो इसको हम बोलेंगे Marketing Mix. लेकिन जब पतंजलि मान लीजिए सोप, बाथिंग सोप बनाती है और उसमें डिफरेंट वैरायटीज लेकर के आती है, यानी कि एक बाथिंग सोप एक प्रोडक्ट है और उसमें हल्दी चंदन मान लीजिए एक है, एक एलोवेरा है, इस तरह से अलग-अलग टाइप्स के अगर वो बाथिंग सोप बना रही है, इसको हम प्रोडक्ट मिक्स कहेंगे, यानी कि पर्टिकुलर प्रोडक्ट में कितने तरह का मिक्सचर है। ठीक है, Marketing Mix basically four pillars पर टिका हुआ है, जिसको हम फोर पीज के नाम से जानते हैं। It is also known as four P's of marketing, that is price, place, product, promotion. आइए सबसे पहले हम देखते हैं प्रोडक्ट के बारे में बात करते हैं। प्रोडक्ट एक्चुअली गुड्स है और सर्विस है, हम गुड्स या सर्विस दोनों को ही प्रोडक्ट में कंसीडर करेंगे, which is offers to the market for sale, जो सेल के लिए ऑफर किया जाता है। सर्विसेज भी सेल के लिए होती हैं और पर्टिकुलर गुड्स या प्रोडक्ट भी सेल के लिए होते हैं। For example, Hindustan Lever Limited offers number of customers consumer products like toiletries, detergent powders, food product. Tata offers Tata Steel, Tata offers Tata Steel truck, salt, large number of other products. यानी कि बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिसको पर्टिकुलर कंपनी बनाती है। तो यानी कि सर्विसेज एंड फिजिकल गुड्स दोनों को ही हम प्रोडक्ट्स में कंसीडर करते हैं। ठीक है, दूसरा है price. Price is the amount of monetary money customers have to pay to obtain the particular product. Price का मतलब है कि वो मनी जो कंज्यूमर किसी प्रोडक्ट या सर्विस को परचेज करने के बदले में प्रोड्यूसर को या सेलर को देता है। In case of most of the time products level of price affect the level of demand. देखिए, डिमांड और सप्लाई को बहुत ज्यादा इफेक्ट किसी हद तक किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस करता है। प्राइस अगर ज्यादा है तो डिमांड कम हो जाएगी, प्राइस अगर कम है तो डिमांड किसी भी प्रोडक्ट की इंक्रीज हो जाएगी। अपोजिट रिलेशन दोनों के बीच में है। अब बात आती है प्लेस की। प्लेस यानी कि वो प्लेस जहां पर किसी भी प्रोडक्ट का फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन होता है। अगर हम उसको मार्केट कहें तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, यानी मार्केट को हम प्लेस कह सकते हैं, यानी वो जगह जहां पर बार्गेनिंग होती है और सेलर और परचेजर दोनों एक जगह पर इकट्ठे होते हैं और बिजनेस एक्टिविटी परफॉर्म होती है। हाँ, तो स्टूडेंट्स, फोर्थ हमारा जो एलिमेंट है that is promotion. ठीक है, प्रमोशन के बारे में हमने आपको बताया था कि सेल्स को इंक्रीज करने के लिए जो भी एक्टिविटीज परफॉर्म की जाती हैं उनको हम प्रमोशन कहते हैं। एडवर्टाइजमेंट प्रमोशन का पार्ट नहीं है क्योंकि एडवर्टाइजमेंट रेगुलर एक्टिविटी है। किसी भी न्यू प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस कराने के लिए एडवर्टाइजमेंट की हेल्प ली जाती है, बट एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट की सेल्स को इंक्रीज करने के लिए जो एक्टिविटीज होती हैं उनको हम प्रमोशन एक्टिविटीज कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, प्रमोशन में क्या क्या आएगा? जैसे buy one get one free आप जानते होंगे, आपने देखा होगा शॉपिंग मॉल्स में होता है, डिस्काउंट ऑफर या लॉटरी सिस्टम या क्विज के थ्रू, आफ्टर सेल सर्विसेज, यानी ये बहुत सारे ऐसे एक्टिविटीज हैं, एक्शंस हैं जिसके बेस पर किसी भी प्रोडक्ट को प्रमोट किया जाता है, यानी उसकी सेल को इंक्रीज किया जाता है। तो स्टूडेंट्स, ये जो फोर पीस हैं Marketing Mix के, आप बिल्कुल अच्छे से लर्न कर लीजिए। Marketing Mix क्या है तो आप बताएंगे Marketing Mix फोर पिलर्स पर यानी फोर पीस पर है। फोर पी माने प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस, प्रमोशन, यानी फोर पीस आप लोग अच्छे से लर्न कर लीजिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो स्टूडेंट्स आज के लिए बस इतना ही।
नेक्स्ट वीडियो में हम आगे का पोर्शन देखेंगे। Okay, thank you.